वीडियो पर पहली बार आए हो तो वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दे, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बाजू में दिखने वाले घंटे को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दे।
हम लोगों को इतना तो कंफर्म हो गया है कि बैक साइड में ट्रिपल रेयर कैमरास होने ही वाले हैं। पर दोस्तों हम तो इंडियन से, हम लोगों को सबसे ज्यादा पसंद आता है सेल्फीज और साथ में बैक कैमरा, क्योंकि अपन लोगों को सिर्फ फोटोज और सेल्फीज निकालकर इंस्टाग्राम Facebook पर रख के शो ऑफ करना है। आप में से कितने लोग इस बात को मानते हो, एक बार जरूर कमेंट बॉक्स में बताना जरूर, एक बार तो बताना यार हॉनेस्टली। दोस्तों redmi, redmi कहते ही दिमाग में सबसे ज़्यादा बिकने वाली स्मार्टफोन, अगर भारत के अंदर बात करें तो Redmi Note series कहे तो गलत नहीं होगा। दोस्तों इतने सारे स्मार्टफोन्स redmi कम कीमत के ऊपर लॉन्च कर रहा है, यहाँ पर कंपटीशन तो बहुत ज़्यादा है, खासतौर पर इंडियन ब्रांड्स को तो बहुत ही ज़्यादा टक्कर होने वाला है। पर इसको टक्कर देने के लिए अगर इंडियन ब्रांड्स भी सही समय पर सही कीमत के साथ अगर स्मार्टफोन्स बेहतर लॉन्च कर दे तो मैं इतने दावे के साथ कह सकता हूँ कि एक Xiaomi Redmi जो भी स्मार्टफोन्स अभी है आराम से बैक टू चाइना चले जाएंगे। पर दोस्तों ये तो हो गया कंपटीशन के बाद। गुड पॉइंट ऑफ व्यू की बात करें तो Redmi Note series जो है सबसे ज्यादा बिकने वाली स्मार्टफोन, सबसे पहले Redmi Note जो स्मार्टफोन है इंडिया के अंदर Xiaomi launch करेगा और हमेशा करता ही आ रहा है। दोस्तों Redmi को तो इतना कंफर्म है कि Redmi lovers, specially Redmi Note lovers Bharat के अंदर सबसे ज्यादा है। दोस्तों Redmi की या Xiaomi की कौन सी स्मार्टफोन आप लोग यूज कर रहे हो अभी फिलहाल के लिए, एक बार तो जरूर चैट सेक्शन में बता देना। पर दोस्तों मेन मुद्दे की बात करें तो Redmi की the most popular smartphone Redmi Note 9 Pro की successor smartphone Redmi Note 10 Pro और साथ ही Redmi Note 10 भारत के साथ साथ इस बार ग्लोबली लॉन्च होने जा रहा है। इसका लॉन्चिंग डेट मार्च फोर्थ को तो निकलकर सामने आ ही गया है, खुद Redmi ने यहाँ पर इसको कंफर्म कर दिया है। खैर तो उसकी प्रूफ दिखाना मैं जरूरी नहीं मानता क्योंकि आप लोगों को शायद पता ही चल गया होगा। पर ये स्मार्टफोन लॉन्च से पहले ही इतने ज्यादा लीक्स और रूमर्स के साथ ऑलरेडी स्पेसिफिकेशंस कंफर्म भी हो चुके हैं, पर लॉन्च की डेट सिर्फ अनबॉक्सिंग देखना उतना ही बचा होगा। खैर दोस्तों ये स्मार्टफोन तो 5G रेडी स्मार्टफोन होगा ही और साथ में ये मिड रेंज की सबसे बेस्ट कम कीमत के साथ आने वाला 5G variant smartphone होने वाला है। दोस्तों ये भी कहा जा रहा है कि मिड 2021 से जो 5G trials जो इंडिया में अंदर होने वाले है वो खत्म हो सकते हैं, यानी कि 2021 दिसंबर एंडिंग तक हम लोगों को 5G मिलने वाला है। खैर दोस्तों ये तो बात होगी नेटवर्क की, पर मेन मुद्दे की बात करते हैं तो स्क्रीन से बढ़ेंगे स्मार्टफोन की एक आईपीएस एलसीडी पैनल वाला एक स्क्रीन इस स्मार्टफोन में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एज यूजुअल AMOLED डिस्प्ले तो Redmi हमको देगा नहीं, 90 हर्ट्ज भी स्मार्टफोन में मिल गया है ना तो मजा आ जाएगा। दोस्तों स्क्रीन में 6.5 इंचेस की फुल एचडी प्लस डिस्प्ले होगी। इसी को ध्यान में रखते हुए एक मिड रेंज स्मार्टफोन में 108 मेगापिक्सल्स की कैमरा दी जाने की कोशिश Xiaomi ने किया है, पर लीक्स और रूमर्स सही निकला तो ये स्मार्टफोन में 108 मेगापिक्सल्स की सेंसर मिलने वाला है। जैसे ये स्मार्टफोन लॉन्च कर रहे हैं पर इतने तो समझ आ रहा है कि भारत के लोगों के लिए एक फुल पैकेज स्मार्टफोन लॉन्च करके देते हैं। हम लोगों को तो बैटरी परफॉर्मेंस ज्यादा चाहिए, इसीलिए इन्होंने 22 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग के साथ 6000 mAh की बैटरी परफॉर्मेंस दी जाएगी। इतना तो बेहतर स्मार्टफोन के बारे में हम लोगों को पता चल गया है, पर प्रोसेसर ठीक ठाक नहीं हो तो बात ही अलग होगी। पर इसीलिए स्मार्टफोन में Qualcomm Snapdragon 732 जी वाला प्रोसेसर दी जा सकता है। अगर वेरिएंट की बात करें तो फिलहाल के लिए सिंगल वेरिएंट लीक सामने आया है four G B RAM, sixty four G B internal storage पर। प्राइसिंग की बात करें तो सेवनटीन टू एटीन थाउजेंड हो सकता है, पर एग्जैक्टली तभी हमको पता चलेगा फोर्थ ऑफ मार्च को। दोस्तों आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो सबसे ज्यादा पसंद आया होगा, तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट्स करना मत भूलिए। मिलता हूँ आपको और एक वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।